दिल्ली के jantar mantar पर महिला पहलवानों के साथ कई और पहलवानों का धरना जारी है। vinesh phogat, बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक समेत कई पहलवान हैं जो दिल्ली के jantar mantar पर धरना दे रहे हैं, वहीं सो रहे हैं, वहीं खाना खा रहे हैं, वहीं पहलवानी भी कर रहे हैं और वहीं पर वर्जिश भी हो रही है। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा था कि पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं कर रही है, लिहाजा कोर्ट के डंडे के बाद दिल्ली पुलिस ने पहलवानों के आरोपों की देखते हुए कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष ब्रजभूषण शरण सिंह के खिलाफ दो एफआईआर दर्ज की। इसमें एक पॉक्सो एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज है, एक दूसरी एफआईआर है जो बालिग महिला पहलवानों की तरफ से। अब ऐसे में एफआईआर दर्ज होने मात्र से क्या धरना खत्म हो जाएगा? नहीं, पहलवानों का कहना है कि जब तक गिरफ्तारी नहीं तब तक धरना भी जारी रहेगा। ऐसे में पहलवानों से मिलने के लिए, उनके साथ हमदर्दी जताने के लिए, उनके दर्द को जानने के लिए कई सियासी पार्टी के नेता पहुंच चुके हैं, कई सामाजिक कार्यकर्ता पहुंचे हैं, कई खाप पंचायतें पहुंची हैं, सामाजिक दल पहुंच रहे हैं। और इस बीच कांग्रेस का बड़ा चेहरा प्रियंका गांधी कर्नाटक विधानसभा चुनाव को जाते जाते वहां के प्रचार के लिए निकलते निकलते jantar mantar भी पहुंच गए और यहां पर वो उन महिला पहलवानों से मिली। ऐसे में इस धरने में जो राजनीतिक दल के नेता शामिल हो रहे हैं वो खुद इन पहलवानों के बुलावे पर आ रहे हैं। जी हां, इससे पहले जब पहलवानों ने धरना दिया था तब इन पहलवानों ने कह दिया था कि कोई भी राजनीतिक दल यहां ना आए। वृंदा करात जब मंच पर पहुंची थी तो उन्हें वहां से हटा दिया गया था। लेकिन अब जब एक बार फिर धरने की शुरुआत हुई है तो पहलवानों ने कहा कि अब हमें समझ में आ गया, ऐसे काम नहीं चलेगा, आप लोग सब आइए, हमें समर्थन दीजिए। लिहाजा अब हर राजनीतिक दल पहुंच रहा है, प्रियंका गांधी भी पहुंची। लेकिन तमाम सियासी दलों के पहुंचने के बाद अब बीजेपी में हलचल है और बीजेपी से जुड़े हुए नेता इसको लेकर सोशल मीडिया पर एक माहौल बना रहे हैं। नेता तो एक तरफ है, अब पहलवानों के साथ जुड़े हुए वो लोग जो बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं, जो बीजेपी के नेता हो गए हैं, जी हां, vinesh phogat की बहन babita phogat, उनको भी खासी चिंता होने लगी है, क्योंकि पहलवान अगर धरने पर हैं तो babita phogat पर भी दबाव है कि इस धरने को खत्म करवाया जाए। और इस सबसे इतर अगर कांग्रेस का बड़ा चेहरा इस धरने में पहुंच जाए तो फिर आप समझिए कि babita phogat की चिंता कितनी होगी। लिहाजा उन्होंने ट्वीट कर दिया और इस ट्वीट के बाद vinesh phogat ने भी सीधा सीधा जवाब babita phogat को दे दिया है। ऐसे में सामाजिक दल और कांग्रेस के नेताओं का बदस्तूर जो हिमायत है अब वो पहलवानों को मिल रही है। babita phogat के ट्वीट पर अब खुलकर जिस तरह से उन पर उनके ट्वीट का जवाब दिया जा रहा है और उसके बाद जैसे सवाल हो रहे हैं उससे तो लग ये रहा है कि अब babita phogat को पहलवान ही जवाब दे रहे हैं।
ऐसे में सवाल इस बात को लेकर है कि आखिर पीएम मोदी से वो सवाल क्यों नहीं पूछे जा रहे हैं उन बीजेपी नेताओं की तरफ से जो इस धरने के खिलाफ अब ट्वीट कर रहे हैं। Bolta Hindustan पर मैं हूं आपके साथ मिर्जा शाकिर अली बेग। कांग्रेस का बड़ा चेहरा प्रियंका गांधी पहुंची थी धरने पर और धरने पर पहुंचने के बाद उन्होंने जहां पहलवानों को समर्थन दिया तो वहीं प्रधानमंत्री मोदी से सवाल पूछ लिए कि आखिर लड़कियों को न्याय क्यों नहीं मिल रहा है। बस इसके बाद धरने में शामिल उनके होने की खबर जैसे ही सामने आई, babita phogat ने ट्वीट कर दिया। babita phogat vinesh phogat की बहन है। babita phogat ने कहा, इसे राजनीतिक मंच ना बनाएं। उन्होंने लिखा, शून्य से शिखर तक पहुंचने वाले हम खिलाड़ी अपनी लड़ाई लड़ने में स्वयं सक्षम हैं। खिलाड़ियों के मंच को राजनीतिक रोटी सेकने का मंच नहीं बनना चाहिए। कुछ नेता खिलाड़ियों के मंच से अपनी राजनीति चमकाने में लगे हैं। खिलाड़ियों को भी ये ध्यान में रखना चाहिए, हम किसी एक के नहीं समूचे राष्ट्र के। babita phogat ने ये टिप्पणी तब की थी जब प्रियंका गांधी धरने में शामिल हुई थी और सीधे प्रधानमंत्री से सवाल किया था। उन्होंने कहा था, ये खिलाड़ी हमारा मान है, ये देश के लिए पदक जीतते हैं, पूरा देश इनके साथ है, इन्हें न्याय मिले, पूरा देश यही चाहता है। साथ ही उन्होंने कहा था, प्रधानमंत्री इन्हें घर बुलाते हैं, पूरे मीडिया को बुलाते हैं, इवेंट दिखाते हैं, फोटो सेशन करवाते हैं, जब ये परिवार, जब ये महिला पहलवान, जब ये तमाम पहलवान मेडल जीत के आते हैं और विनेश को कहते हैं कि मेरा परिवार का हिस्सा है। आज विनेश और हमारी ये बेटियां इंसाफ मांग रही हैं, यहाँ खुले आसमान के नीचे बैठी हैं, मच्छर काट रहे हैं, पुलिस ने बिजली काट दी है और ऐसे में तख्त तक पुलिस नहीं लगने दे रही है, गद्दे तक नहीं बिछाने दे रही है। आखिर ये कैसी सरकार है, कैसे प्रधानमंत्री हैं जिसे अपने परिवार के बारे में चिंता नहीं है, उसके सम्मान और गरिमा की रक्षा वो नहीं कर सकते। प्रियंका गांधी की मौजूदगी ने सियासी हलचल को बढ़ाया, लिहाजा बीजेपी के नेता babita phogat का सबसे पहले ट्वीट आया, जिसका जवाब खुद vinesh phogat ने दिया। vinesh phogat ने लिखा कि अगर पीड़ित महिला पहलवानों के हक में नहीं खड़ी हो सकती हो तो बबीता बहन, आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि हमारे आंदोलन को कमजोर मत करो। सालों लगे हैं महिला पहलवानों को अपने उत्पीड़न के खिलाफ आवाज उठाने में। आप भी महिला हैं और हमारा दर्द समझने की कोशिश करो। इससे पहले भी धरना दे रहे पहलवानों ने बबीता पर सियासत करने का आरोप पहले भी लगाया था। पहलवानों ने आरोप लगाया था कि दूसरों की बात क्या करें, हमें हमारी बहन babita phogat ने ही धोखा दिया है। विनेश ने कहा था कि बबीता अपने राजनीतिक करियर को लेकर ज्यादा चिंतित हैं, उन्होंने पहलवानों के हित की कोई चिंता नहीं है। पहलवानों ने यह भी कहा था कि दूसरों की बात क्या करें, हमारी बहन ने खुद हमें धोखा दिया है। जब हमने धरने की बात कही थी, हमें धरने पर बैठने के लिए मजबूर होना पड़ा था, तो हमसे कहा गया था कि कोई भी राजनीतिक दल इसमें शामिल नहीं होना चाहिए और हमने ये बात सुन ली थी और ये बात babita phogat ने हमें बताई थी। लेकिन उसके बाद हुआ क्या?
उसके बाद जो चीज़ें हुई हैं उसमें न्याय नहीं मिला है। हमारी पीठ पर चाकू मारा और हमें यहाँ अकेला छोड़ दिया गया। ऐसे में पहलवानों का ये धरना अब कई और रूप लेता जा रहा है। पहलवानों के भीतर भी बीजेपी के पहलवान और पहलवानों के पहलवान, ये दो धड़े बनते जा रहे हैं। ऐसे में देखना होगा कि आखिर सुप्रीम कोर्ट के दखल के बाद इंसाफ कब होता है और कैसे होता है।